Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाली हूँ बच्चों के diaper rash के बारे में। बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि मैम baby को diaper rash हो गया, मैं क्या करूँ। तो सबसे पहले हम उसकी कुछ वजह जानेंगे कि बच्चे को diaper rash होता क्यों है, क्योंकि अगर आप वो वजह जान जाएंगी तो एक बार तो हो गया है आपके बच्चे को diaper rash, लेकिन दोबारा नहीं होने पाएगा। कुछ छोटी-छोटी गलतियां हम खुद करते हैं जिससे हमारे बच्चे को diaper rash हो जाता है। बच्चे भी बहुत परेशान होते हैं और माएँ भी साथ में बहुत परेशान होती हैं। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ें करनी है कि आप बच्चे का डायपर अगर लगा रही हैं तो लगाने से पहले आपको ये ध्यान रखना है कि बच्चे का जो डायपर एरिया है, उसका जो प्राइवेट पार्ट है, वो सब एकदम क्लीन होना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी गंदगी नहीं होनी चाहिए या बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। कभी-कभी हम ऐसा करते हैं कि जैसे कि काफ़ी देर हो गई है, बच्चे का हमने डायपर चेंज किया और चेंज कर मतलब एक खोला और दूसरा तुरंत लगा दिया, वहाँ की स्किन बिल्कुल नम थी, बिल्कुल सूखने भी नहीं पाई, दूसरा डायपर तुरंत लगा दिया, तो इससे बच्चे को diaper rash हो जाता है। तो इसलिए आपको ऐसा करना है कि जब आप baby का डायपर चेंज करें, जब डायपर निकालें, उसको आप पानी से क्लीन कर दीजिए, आप उसको धो दीजिए। उसके बाद आप उसको थोड़ी देर के लिए लिटा दीजिए बिना डायपर के, ताकि बच्चे को हवा लग सके। अगर सर्दियों का मौसम है, आप थोड़ी देर के लिए बच्चे को धूप में भी लिटा सकती हैं, जिससे बच्चे को धूप लग सके और वहाँ की स्किन एकदम ड्राई हो जाए। जब स्किन ड्राई हो जाए तो आप उसी के बाद ही दूसरा डायपर लगाएं। तो ऐसा करने से बच्चे को diaper rash नहीं होगा। जो दूसरी वजह है डायपर रैशेज़ होने की, वो ये हो सकती है कि आप बच्चे को जो उसका डायपर साइज़ है उससे एक साइज़ कम आप डायपर यूज़ कर रही हो, तो अगर वो बहुत कसा हुआ होगा, या ऐसा भी हो सकता है कि जो बच्चों का डायपर आता है, एक पैंट वाला आता है वो तो ठीक है, लेकिन जो एक इस तरह से बंद करने वाला आता है उसको आपने बहुत कस के बंद कर दिया हो, बिल्कुल भी हवा पास ना हो रही हो, चाहे वो बहुत ज़्यादा फिट हो पहले से ही आपने कस दिया हो, तो अगर बिल्कुल भी हवा पास नहीं होगी, बहुत ज़्यादा कसा होगा, तो जहाँ जहाँ पे उसको बहुत ज़्यादा कसापन लग रहा होगा वहाँ उसको चुभ रहा होगा और वहाँ वहाँ diaper rash हो सकते हैं। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिए, बच्चे को थोड़ा ढीला ढाला डायपर पहनाइए, बहुत ज़्यादा मत कसिए उसको, तो इससे भी diaper rash नहीं होगा। और जो तीसरी चीज़ है वो ये गलती हो सकता है आप कर रही हो कि बच्चे को जब आप डायपर लगा रही हो तो जब चेंज करना हो तो आप काफ़ी देर का गैप कर रही हो, बहुत ज़्यादा देर का गैप अगर आप करेंगी, कई कई घंटे का गैप अगर आप कर देंगी कि आपने पाँच छः घंटा हो गया, सात घंटा हो गया, आपने डायपर नहीं चेंज किया, तो वो बच्चे के लिए बहुत नुकसानदेह है, क्योंकि डायपर फिर बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है और अंदर तब गीलापन बच्चे को फील होने लगता है। तो उस नमी की वजह से बच्चे को diaper rash हो सकते हैं। या बच्चे ने अगर पॉटी कर दी हो और आपने ध्यान नहीं दिया, आपने चेंज नहीं किया, तो उस सब की वजह से भी इन्फेक्शन लग जाता है और बच्चे को diaper rash हो जाता है। तो इसलिए आपको ऐसा करना है कि हर चार घंटे पे कम से कम आप अपने बच्चे का डायपर ज़रूर चेंज कर दें।
और कभी-कभी ऐसा होता है जैसे बारिश का मौसम है या सर्दियों का मौसम है तो बच्चे और ज़्यादा टॉयलेट करते हैं और डायपर जो होता है बहुत जल्दी भर जाता है, बहुत जल्दी बहुत भारी हो जाता है, काफ़ी उसमें टॉयलेट इकट्ठा हो जाती है। तब आपको ये ध्यान रखना है कि आपको चार घंटे तक का इंतज़ार नहीं करना है। आपको जैसे भी baby का डायपर बहुत हैवी लग रहा है आपको वैसे ही निकाल लेना है और उस एरिया को सुखा के फिर दूसरा डायपर आपको लगा देना है। और आप ये भी ध्यान रखिए कि आप जब मसाज कर रही हों तो आप उस जगह की भी ऑयलिंग अच्छे से करिए, क्योंकि डायपर लगाते लगाते वहाँ की स्किन बहुत ड्राई हो जाती है, एकदम रूखी सी हो जाती है। तो जब आप मसाज करेंगे और वहाँ की ऑयलिंग अच्छे से कर देंगी और मसाज करने के बाद थोड़ी देर उस एरिया को खुला रहने दीजिए तो और उसके बाद आप उसको नहलाइए, तो इससे भी diaper rash नहीं होने पाएगा और वहाँ की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई भी नहीं होगी। और आपको डेली एक से दो बार गुनगुने पानी से आपको डायपर एरिया को ज़रूर क्लीन करना चाहिए, रगड़ना नहीं चाहिए। बच्चे की स्किन बहुत हल्की होती है। आपको हल्के गुनगुने पानी में एक कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, साफ़ सुथरा कपड़ा, मुलायम कपड़ा, और उसको उस पानी में डिप करके और उसी से बच्चे के एरिया को अच्छे से क्लीन करिए, डायपर एरिया को। इस तरह से आप कर करके क्लीन करिए, आपको रगड़ना बिल्कुल भी नहीं है, वरना बच्चे की स्किन रेड हो जाएगी। आपको इस तरह से टैप कर करके बच्चे के डायपर एरिया को क्लीन करना है, इससे भी डायपर रैशेज नहीं होगा। अब आगे बात करते हैं कि अगर बच्चे को डायपर रैशेज हो गए हैं तो हम क्या करें। तो अगर बच्चे को diaper rash हो गया है तो आपको ये करना है, मैं तीन चीज़ें बता रही हूँ, आप उसमें से कोई सी भी चीज़ यूज़ कर सकती हैं। सबसे पहले आप Coconut Oil ले सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल है। अगर वो नहीं है तो आप घर में बना हुआ मक्खन ले सकते हैं, वो भी अवेलेबल नहीं है तो आप घर में बना हुआ घी ले सकते हैं। इस दोनों में से जो भी आपके पास है वो आप ले लीजिए और आप baby के डायपर एरिया को पहले अच्छे से क्लीन कर लीजिए। गुनगुने पानी से, जिस तरह से मैंने बताया है कॉटन के कपड़े से, उस तरह से आप क्लीन कर लीजिए। फिर उसको पाँच मिनट के लिए आप ऐसे ही छोड़ दीजिए कि वहाँ की नमी एकदम सूख जाए। उसके बाद इन तीनों में से जो भी चीज़ आपके पास है उसको baby के डायपर एरिया पे अच्छे से धीरे धीरे हल्के हल्के हाथों से अप्लाई करिए। बिल्कुल भी रगड़ना नहीं है, बहुत हल्के हाथों से लगाना है। आप चाहें तो कॉटन बॉल बना के उससे भी लगा सकते हैं या आप अपने हाथ से भी इसको लगा सकते हैं। इसको लगाने के बाद लगभग आधा घंटा आप ऐसे ही लगा रहने दें। उसके बाद जब आधा घंटा हो जाए आपको ये करना है कि कुछ नीम की पत्तियाँ ले लें, आप 10 से 15 पत्तियाँ ले लें और उसको आधा भगोना पानी में आप उसको बॉईल कर लें। जब पत्तियों का कलर एकदम येलो येलो दिखने लगे आपको तो इसका मतलब है कि पानी अच्छे से बॉयल हो गया है। उसके बाद आप उसको ठंडा करिए इतना कि वो हल्का गुनगुना रह जाए, बिल्कुल बच्चे की स्किन जले ना। फिर आप उसी पानी से बच्चे की उस जगह को आप क्लीन कर दीजिए, धो दीजिए अच्छे से। नीम के पानी से धुलने की वजह से जो भी वहाँ पे इन्फेक्शन होगा या जो भी जर्म्स वहाँ पे होंगे वो सब बिल्कुल मर जाएंगे और बच्चे की स्किन धीरे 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 सही होने लगेगी। ऐसा आप जब तक करिएगा जब तक आपके बच्चे की स्किन सही ना हो जाए। और इस तरह से धोने के बाद आप एक सूखा हुआ कॉटन का कपड़ा अच्छा सा मुलायम वाला ले लें और उससे बच्चे की स्किन को हल्के हल्के से टैप करके आप सुखा दीजिए और बच्चे को वैसे ही लिटा दीजिए, बच्चे को हवा लगे उसको सूखने दें। कई दिन आप ऐसा करेंगी तो बच्चे का diaper rash बहुत ही जल्दी अच्छा हो जाएगा। और उम्मीद करती हूँ कि आपको पहले ये भी समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या गलतियाँ आपने की हैं जिसकी वजह से आपके बच्चे को diaper rash हो गया है और आप आगे से वो गलतियाँ नहीं करेंगी जिससे दोबारा से आपके बच्चे को ये परेशानी हो। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक ज़रूर करें।